इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to send legal notice to a company, to a person, या किसी को भी आप Legal Notice कैसे भेज सकते हो। Legal Notice आखिर होता क्या है, कब यह एप्लीकेबल होता है, कौन इसको भेज सकता है, इसका फॉर्मेट क्या होता है, कंटेंट क्या होता है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, कितनी कॉस्ट आती है Legal Notice को भेजने की, किस मोड के थ्रू आप भेज सकते हो। तो इन सारे सवालों के जवाब आज आप लोगों को एक ही वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं, तो प्लीज़ यहाँ पे पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर Legal Notice होता क्या है। तो Legal Notice का एक सिंपल सा मतलब यह है कि आप सामने वाले पर्सन को एक लीगल वार्निंग दे रहे हैं। जी हाँ, तो आप जिस भी डिस्प्यूट, आपका जो भी मैटर चल रहा है उसके रिगार्डिंग आप सामने वाले बंदे को नोटिफाई करा रहे हैं कि इस टाइम फ्रेम के अंदर अगर हमारा मैटर यहाँ पे रिजॉल्व नहीं हुआ तो भाई मैं कोर्ट के अंदर केस फाइल कर दूंगा। यानी अल्टीमेटली आप उसको धमकी दे रहे हैं लीगल तरीके से। देखिए, Legal Notice का जो मेन पर्पस ये होता है कि जो सामने वाली अपोजिट पार्टी है उसको एक चांस दिया जाए अपनी गलती को सुधारने का और कोर्ट में जाए बिना ही आउट ऑफ द कोर्ट यहाँ पे सेटलमेंट करने का। चलिए यहाँ पे मैं आप लोगों को कुछ अब प्रैक्टिकल Legal Notice यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। जैसे आप स्क्रीन के सामने देख सकते हैं, यहाँ पे प्रॉपरली एक लॉयर ने अपने क्लाइंट के बिहाफ पे फ्लिपकार्ट को Legal Notice भेजा हुआ है, जहाँ पे कस्टमर ने एक मस्टर्ड ऑयल ऑर्डर किया था और वो प्रोडक्ट यहाँ पे डिफेक्टिव निकला और फ्लिपकार्ट ने यहाँ पे उसका रिफंड नहीं किया। तो यहाँ पे आप बेसिकली प्रॉपर देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉयर ने सारी चीज़ें मेंशन की गई है, कितना अमाउंट यहाँ पे मांगा जा रहा है फ्लिपकार्ट से। उसके साथ में अगर फ्लिपकार्ट इस नोटिस को यहाँ पे प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्स नहीं करता है, एक्शन नहीं लेता, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चीटिंग एंड फ्रॉड और कंज्यूमर कोर्ट में भी जाने की बात की जा रही है। तो अल्टीमेटली Legal Notice के अंदर आप एक तरह से वार्निंग देते हैं सामने वाली पार्टी को। और सिर्फ इतना ही नहीं, कस्टमर ही नहीं बल्कि जो कंपनीज भी होती है वो भी अपने यहाँ पे कस्टमर को प्रॉपर Legal Notice भेजती है। जैसे आप देख सकते हो फ्लिपकार्ट ने अपने कस्टमर को यहाँ पे Legal Notice भेजा हुआ है क्योंकि उसने यहाँ पे डेट या लोन का जो अमाउंट था, ईएमआई था, वो यहाँ पे पे नहीं किया। तो आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के भी यहाँ पे प्रॉपर यहाँ पे Legal Notice जो है कस्टमर को भी मिला है। तो इस तरह से अगर मैं बात करूं, चाहे कंज्यूमर कंप्लेन हो या कंप्लेन कोई एम्प्लॉयर्स के अगेंस्ट में हो या एम्प्लॉयज के अगेंस्ट में हो, प्रॉपर्टी से रिलेटेड डिस्प्यूट हो, कोई पर्सनल डिस्प्यूट हो, cheque bounce का केस हो, किसी भी टाइप का केस हो, सबके अंदर यहाँ पे आप सामने वाली पार्टी को Legal Notice भिजवा सकते हो। अब बात करते हैं कि यहाँ पे Legal Notice आखिर कौन भेज सकता है, क्या मेरे को इसके लिए एक लॉयर को हायर करना पड़ेगा? तो देखिए, Legal Notice आप विदाउट द lawyer भी यहाँ पे जो है भेज सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ आपको लॉयर हायर ही करना चाहिए। जैसे अभी मैंने आपको बहुत सारे सैंपल्स दिखाए और मैंने बताया कि Legal Notice अल्टीमेटली एक वार्निंग होती है। तो अगर आप एक नॉर्मल तरीके से यहाँ पे किसी को ईमेल भी करते हैं तो वो एक तरह से इसको सीरियसली नहीं लेता है जब तक कि उसके पास प्रॉपर जो है एडवोकेट और लॉयर की तरफ से उनके लेटर हेड के ऊपर एक लीगल वार्निंग या Legal Notice ना भेजा जाए, तब तक सामने वाली ऑपोजिट पार्टी जो है आपकी Legal Notice को सीरियसली नहीं लेगी। साथ में Legal Notice के अंदर आपको सारे लॉज और पॉइंट्स और प्रोविजंस का भी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से ध्यान रखना पड़ता है।
तो मेक श्योर कीजिए अगर आप Legal Notice ड्राफ्ट करना चाह रहे हैं तो हमेशा आपको एक प्रोफेशनल लॉयर की हेल्प जरूर लेनी चाहिए। अब बात करते हैं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं Legal Notice को भेजने के लिए। तो देखिए डॉक्यूमेंट्स के अंदर सिंपली जो सामने वाली पार्टी है उसका नाम हो गया, डिस्क्रिप्शन, एड्रेस वगैरह हो गया, क्या फैक्ट्स है, क्या ग्रीवेंस है, साथ में आप क्या रिलीफ चाहते हैं, क्या आप एक्शन चाहते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको Legal Notice में मेंशन करनी होती है। अब बात करते हैं कि भाई कितना खर्चा आता है Legal Notice को भेजने के लिए। देखिए Legal Notice की जो कॉस्ट होती है वो दो फैक्टर पर डिपेंड करती है। अगर आप किसी लॉयर को हायर करते हैं तो लॉयर की प्रोफेशनल फीस हो गई, प्लस किस मोड के थ्रू आप उसको सेंड कर रहे हैं। जहां पे नोटिस की बात आती है यार, मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा EDrafter डॉट इन। जी हाँ, ये India का एक लीडिंग लीगल डॉक्यूमेंटेशन प्लेटफॉर्म है जहां पे सिर्फ वन ट्रिपल नाइन के अंदर आप Legal Notices की सर्विसेज अवेल कर सकते हैं। ये सिंपली भाई केवल पांच स्टेप में काम करता है। पहले आपको इनकी साइट के ऊपर रजिस्टर होना है, मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके बाद इनके लॉयर्स एडवोकेट आपको कंसल्ट करते हैं। इसके बाद में आपको एक प्रॉपर ड्राफ्ट दिया जाता है और जैसे ड्राफ्ट पे अप्रूवल आती है ऑपोजिट पार्टी को यहाँ पे Legal Notice सेंड किया जाता है। अगर EDrafter प्लेटफॉर्म के भाई मैं यूएसपी की बात करूँ तो यहाँ पे 20 प्लस स्टेट्स के अंदर पैन India ये ऑपरेट करता है। 2000 से भी ज़्यादा भाई यहाँ पे आप लोगों को रिव्यूज़ मिलने वाले हैं। जी हाँ, इसके साथ में भाई पेमेंट करने के पहले आपको फ्री कंसल्टेशन मिल जाती है और आपको अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर एक्सपीरियंस लॉयर्स भी देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस देर किस बात के, लिंक दे रहा हूं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अभी जाकर जरूर चेकआउट कीजिए। अब बात करते हैं कि Legal Notice का आखिर फॉर्मेट क्या रहता है। तो देखिए इसका कोई भी स्टैंडर्ड फिक्स फॉर्मेट नहीं रहता है, क्योंकि Legal Notice जो है कोई डीड की तरह नहीं होता है जहां पे एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट हो। जैसे मैंने अभी आप लोगों को दिखाया वो एक कंज्यूमर कोर्ट बेसिस पे नोटिस था। यहाँ पे आप एक और नोटिस देख सकते हैं, यहाँ पे प्रॉपर जो है बेसिकली लॉ फर्म के लेटर हेड के ऊपर ये नोटिस दिया हुआ है, जहां पे बेसिकली जो है registrar of companies in Delhi को ये नोटिस भेजा जा रहा है, जिसके अंदर अगर आप देखेंगे तो लाइंस, ड्राफ्टिंग, लैंग्वेज बिल्कुल जो है कंप्लीटली चेंज होगी जो हम लोगों ने नॉर्मल फ्लिपकार्ट का नोटिस देखा था उसके कंपेयर में। तो देखिए ये जो फॉर्मेट होता है वो टोटली डिपेंड करता है कि आपका केस टेस्ट किस टाइप का है, कौन कौन से सेक्शन जो है आपके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं, क्या आपके सर्कमस्टांसेस है। तो ये सारी चीज़ों के ऊपर Legal Notice की ड्राफ्टिंग यहाँ पे डिपेंड होती है। तो देखिए अगर मैं कंटेंट की बात करूँ तो यहाँ पे जो है जितने भी स्टेटमेंट और फैक्ट्स होते हैं वो सारे मेंशन होते हैं Legal Notice के अंदर। इसके अलावा आप जो भी रिलीफ या सेटलमेंट चाहते हैं या आपके जो भी समरी ऑफ द फैक्ट्स है या जो भी आपको प्रॉब्लम हुई है उस चीज़ से, प्लस आप उसका क्या रिजॉल्यूशन चाहते हैं विदाउट कोर्ट के अंदर प्रोसीडिंग किए बिना, वो सारी चीज़ें जो है Legal Notice के अंदर मेंशन होती है। अब बात करते हैं कि इस Legal Notice को जो ड्राफ्ट होता है वो करने के बाद में भेजा कैसे जाता है। तो देखिए आप किसी भी मोड के थ्रू यहाँ पे भेज सकते हैं, सारे मोड्स यहाँ पे वैलिड होते हैं। आप चाहो तो ईमेल के थ्रू भेज सकते हो, व्हाट्सएप के थ्रू भेज सकते हो या रजिस्टर एडी पोस्ट के थ्रू भी यहाँ पे आप भिजवा सकते हो। अब एक बड़ा ही कॉमन क्वेश्चन आता है कि Legal Notice भिजवाने के बाद अगर सामने वाली पार्टी जो है उस चीज़ को इग्नोर करती है तो उसका क्या रिजल्ट हो सकता है। पहली चीज़ ये कि सेंडर जो है अपना लीगल एक्शन के साथ में प्रोसीड कर सकता है, कोर्ट में केस यहाँ पे दायर कर सकता है।
इसके अलावा आप जो भी यहाँ पे लीगल चार्जेस वगैरह जो भी आप बियर कर रहे हैं वो डेफिनेटली आप अपोजिट पार्टी से यहाँ पे रिकवर कर सकते हैं। और यहाँ पे सामने वाली पार्टी अगर हर चीज़ को इग्नोर करती है तो काफ़ी सारे उनके ऊपर भाई फाइन्स वगैरह लग सकते हैं और काफ़ी सारे फाइनेंशियल जो है उनके ऊपर जो है डैमेजेस यहाँ पे लग सकते हैं। तो गाइस अब आप लोग को समझ में आ गया होगा कि ये India में Legal Notice किस तरह से काम करता है, कैसे आप लोग भिजवा सकते हो, प्लस इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है। बाकी अगर आप प्रोफेशनल लॉयर्स के थ्रू भिजवाना चाहते हैं, EDrafter की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। आप लोगों के जो भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए। Thank you guys, thank you very much.